तो आज के हमारे चैप्टर का नाम है tools of financial statement analysis. ठीक है, इसका मतलब ये है कि जो भी हमारे फाइनेंशियल स्टेटमेंट्स होते हैं, फाइनेंशियल स्टेटमेंट्स हमारे कोर्स में दो होते हैं। एक होता है कंपनी के लिए पीएनएल, जिसको आप स्टेटमेंट ऑफ पीएनएल कहते हो, और एक होती है बैलेंस शीट। तो हम अपने फाइनेंशियल स्टेटमेंट को एनालाइज करते हैं, उसके टूल्स होते हैं कुछ। तो इस चैप्टर में आपको कितने टूल सिखाए जाते हैं? दो। पहले टूल का नाम होता है कंपैरेटिव स्टेटमेंट, दूसरे टूल का नाम होता है common size statement. Comparative statement को आप हॉरिजॉन्टल एनालिसिस भी कहते हो, वो भी मैं समझाऊंगा कि क्यों इसको ऐसा हॉरिजॉन्टल बोलते हैं। और कॉमन साइज स्टेटमेंट को आप वर्टिकल एनालिसिस भी कहते हो, वो भी हम समझ लेंगे कि वर्टिकल क्यों कहते हैं। तो हॉरिजॉन्टल एनालिसिस मतलब कि कंपैरेटिव स्टेटमेंट जो होता है वो हम बैलेंस शीट का भी करते हैं, वो हम अपने स्टेटमेंट ऑफ पीएनएल का भी करते हैं। तो दो बातें इसमें सीखेंगे। और कॉमन साइज स्टेटमेंट जो है वो भी हम अपनी बैलेंस शीट का भी करते हैं और अपने स्टेटमेंट ऑफ पीएनएल का भी करते हैं। तो दो बातें वो सीखेंगे। तो कुल मिलाकर इस चैप्टर में हमको कितनी बातें आनी चाहिए? चार, एक दो तीन चार, राइट। बाकी कुछ बेसिक थ्योरी है, उस पर भी एक बार नजर डाल लेते हैं। कंपैरेटिव स्टेटमेंट्स बनाने के आखिर उद्देश्य क्या होते हैं, यानी कि उसके ऑब्जेक्टिव्स क्या होते हैं। हम कोई भी कंपनी क्यों कंपैरेटिव स्टेटमेंट्स बना रही है? तो पहली बात तो ये कि इससे डाटा जो है वो बहुत सिंपल हो जाता है और प्रेजेंटेबल हो जाता है। दूसरी बात ये कि इससे हमें ट्रेंड का पता लग जाता है कि हमारी कंपनी कैसा कर रही है, अच्छा कर रही है, बुरा कर रही है, भविष्य में कैसा करेगी। तीसरा, इससे हम अपनी कंपनी की स्ट्रेंथ और वीकनेसेस के बारे में भी जान जाते हैं कि कहाँ किन पहलुओं पर हमारी कंपनी मजबूत है, किन पहलुओं पर हमारी कंपनी थोड़ा वीक है, वो पता लग जाता है। इसके अलावा कई बार हम दूसरे फर्म्स के साथ कंपैरिजन करने में भी हेल्पफुल कर देते हैं ये स्टेटमेंट्स। तो मुझे अपनी कंपनी का अगर किसी और कंपनी के साथ कंपैरिजन करना होगा तो ये स्टेटमेंट्स उसमें मदद कर देते हैं। और फोरकास्टिंग करने में या प्लानिंग करने में भी कई बार ये स्टेटमेंट्स हमारी मदद कर देते हैं। तो अगर मुझे भविष्य का कोई अनुमान लगाना हो तो ये स्टेटमेंट्स उसमें थोड़ा मदद कर देंगे। तो ये बेसिक ऑब्जेक्टिव्स होते हैं कंपैरेटिव स्टेटमेंट्स को प्रिपेयर करने के। इसी तरह इसमें आता है कि इंपॉर्टेंस, यानी कि इनके फ़ायदे क्या हैं, या कंपैरेटिव स्टेटमेंट हम प्रिपेयर करते हैं इनका इंपॉर्टेंस क्या होते हैं। तो पहला इंपॉर्टेंस है शेयर होल्डर को। अब शेयर होल्डर आप जानते हो कि कौन होता है, अल्टीमेटली कंपनी का मालिक, ओनर होता है। तो उसके लिए तो ये सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट है कि मेरी कंपनी कैसा काम कर रही है, तो इसीलिए ये स्टेटमेंट्स शेयर होल्डर के लिए बहुत महत्वपूर्ण होते हैं। दूसरे हो गए मैनेजमेंट। अब मैनेजमेंट के लिए क्यों इंपॉर्टेंट होता है? क्योंकि उनको करना है डिसीजन मेकिंग, उनको बिजनेस चलाना है, तो इसीलिए उनके लिए भी ये ज़रूरी होता है कि हमारा बिजनेस कैसा कर रहा है, तो ये कंपैरेटिव स्टेटमेंट उसमें मदद करते हैं। तीसरे हो गए लेंडर्स। तो लेंडर्स के लिए क्यों ज़रूरी है कंपैरेटिव स्टेटमेंट?
आगे जाके देखना पे बैक करता है जो कंपनियाँ हैं।
बिल्कुल सही, उन्होंने हमारी कंपनी को लोन दे रखा है, तो वो ये देखते हैं कि हमारी कंपनी क्या उनके पैसों को सही समय पर वापस कर पाएगी कि नहीं कर पाएगी, तो इसीलिए लेंडर्स के लिए भी ये इंपॉर्टेंट होता है। इसी तरह इन्वेस्टर्स या पोटेंशियल इन्वेस्टर्स, ये हमारी कंपनी में निवेश करना चाहते हैं, ये हमारी कंपनी में इन्वेस्ट करना चाहते हैं, तो ये इनके लिए भी कंपैरेटिव स्टेटमेंट इंपॉर्टेंट होते हैं, क्योंकि इनसे इनको पता लगता है कि ये कंपनी निवेश करने लायक है भी कि नहीं। बाकी कंपैरेटिव स्टेटमेंट्स की कुछ कमियां होती हैं, यानी कि लिमिटेशंस होती हैं। ये लिमिटेशंस ऑलमोस्ट सेम हैं जो आपकी अकाउंटिंग की आपने बचपन में पढ़ी थी। पहली बात तो ये कि ये स्टेटमेंट्स हिस्टोरिकल रिकॉर्ड्स पर बेस्ड होते हैं, यानी कि इसमें सारा डेटा पुराना होता है, नया कुछ नहीं होता। दूसरी बात कि इसमें कुछ पर्सनल बायस हो सकता है, क्योंकि इसको बनाने वाले लोग जो हैं वो आपकी तरह मेरी तरह मुंशी होते हैं, तो हम अपना पर्सनल बायस के हिसाब से भी थोड़ा सा इसमें डिजाइनिंग, विंडो ड्रेसिंग कर सकते हैं। ये एक लिमिटेशन इसमें हो सकता है। बाकी इन स्टेटमेंट्स के अंदर भी हम कोई क्वालिटेटिव एलिमेंट नहीं लेते, यानी कि इसमें सिर्फ मॉनेटरी चीज़ों को ही रिकॉर्ड करा जा सकता है। कंपनी में दो मैनेजर्स की लड़ाई हो गई, हम इसमें रिकॉर्ड नहीं कर पाएंगे, या हमारी फैक्ट्री में स्ट्राइक हो गई, हम रिकॉर्ड नहीं कर पाएंगे। तो ये स्टेटमेंट्स क्वालिटेटिव चीज़ों को भी इग्नोर करते हैं और सिमिलरली ये प्राइस लेवल चेंजेस को भी इग्नोर करते हैं। तो अगर हमारी किसी भी चीज़ की एसेट की वैल्यू बदल गई मार्केट में, तो इस चीज़ों को ये रिकॉर्ड नहीं करते, ये सिर्फ कॉस्ट को शो करते हैं। तो ये कुछ लिमिटेशंस होते हैं कंपैरेटिव स्टेटमेंट्स के। अब जो मेन चीज़ है वो ये कि कंपैरेटिव स्टेटमेंट कैसे बनता है। तो हम पहले कंपैरेटिव स्टेटमेंट का एक डेमो देख लेते हैं कंपैरेटिव बैलेंस शीट का, कि कंपैरेटिव बैलेंस शीट कैसे बनाई जाती है। तो अब सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ ये है कि बैलेंस शीट हम ऑलरेडी पढ़ चुके हैं, तो उसमें आपका पहला कॉलम होता है पर्टिकुलर्स, वो हमारे लिए सेम एज इट इज होता है। दूसरा कॉलम होता है नोट नंबर का, वो हमारे लिए एज इट इज होता है। तीसरा कॉलम जो होता है वो हमें बनाना पड़ता है प्रीवियस ईयर का। प्रीवियस ईयर का मतलब है कि जैसे आप अभी class 12th में हो तो आपका जो प्रीवियस ईयर है, यानी कि जब आप class 11th में थे, तो उस तरह से कंपनी का भी जो प्रीवियस ईयर होता है, हम प्रीवियस ईयर की फिगर्स को लिख लेते हैं, उस कॉलम को बोलते हैं ए। फिर उसके बाद चौथा कॉलम होता है जिसमें हम करंट ईयर की फिगर्स लिखते हैं। जैसे आप अभी class 12th में हो तो that is your current year, तो उस कॉलम को हम बोल देते हैं बी। फिर जो दो सबसे इंपॉर्टेंट कॉलम हम बनाते हैं वो होता है अगला column absolute change. Absolute change का मतलब होता है कि हमें एब्सोल्यूट वैल्यू में बताना है कि कितना परिवर्तन हुआ, कितना चेंज हुआ। इस कॉलम को बोल देते हैं सी, और जिसको निकालने का फॉर्मूला क्या सिखा रखा है, बी माइनस ए। तो पहले इसका एक छोटा सा डेमो देख लेते हैं। तो मान लेते हैं मैंने प्रीवियस ईयर में फिगर लिख रखी है 60, करंट ईयर में फिगर लिख रखी है 80, तो आपका एब्सोल्यूट चेंज कितना आ जाएगा, 20। सिमिलरली अगर मैंने प्रीवियस ईयर में फिगर लिख रखी है 80, करंट ईयर में फिगर लिख रखी है 60, तो मेरा एब्सोल्यूट चेंज कितना आ जाएगा?
Negative
नेगेटिव 20, तो उसको ब्रैकेट में शो कर देते हैं। तो एब्सोल्यूट चेंज समझ आ गया। चौथा और लास्ट कॉलम होता है परसेंटेज चेंज। परसेंटेज चेंज का मतलब होता है कि हम इन्हीं एब्सोल्यूट चेंज को परसेंटेज की टर्म्स में डिफाइन करते हैं, जिस कॉलम को हम बोल देते हैं डी, और इसको निकालने का फॉर्मूला होता है C column divided by A column into 100। तो जैसे हमारा सी कॉलम में लिखा हुआ था 20, ए कॉलम में लिखा हुआ था 60, तो 20 अपॉन 60 इंटू 100, तो कितने परसेंट आ जाएगा? 33.33। सिमिलरली नेक्स्ट वाले में सी कॉलम में लिखा था माइनस ट्वेंटी, ए कॉलम में लिखा था 80, तो minus twenty upon eighty into hundred, तो कितने परसेंट आ जाएगा? नेगेटिव 25% आ जाएगा। तो क्लियर हो गया कंपैरेटिव बैलेंस शीट। अब बिल्कुल उसी की तरह होता है दूसरा कंपैरेटिव स्टेटमेंट ऑफ पीएनएल। तो कंपनी अपना जो पीएनएल बनाती है उसका भी हम कंपैरेटिव स्टेटमेंट बना सकते हैं। अब इसमें फॉर्मेट सेम होता है, यानी कि हमारी कहानी सेम होती है, इसमें भी कॉलम सेम होते हैं जैसा हमने कंपैरेटिव बैलेंस शीट में सीखा, 6 कॉलम्स। बस इसमें आपको क्या याद होना चाहिए कि पीएनएल जो बनाती है कंपनी वो किस ऑर्डर में बनाती है, जो आप ऑलरेडी पढ़ चुके हो वैसे अपने टर्म 1 में। तो एक छोटा सा एग्जाम्पल है, मैं इसी को डिस्कस कर लेता हूँ। इसमें जैसे आपको कुछ पर्टिकुलर्स दे रखे हैं, कुछ आइटम्स दे रखे हैं, आरएफओ दे रखा है, अदर इनकम दे रखा है, एक्सपेंसेस दे रखे हैं और टैक्स दे रखा है। और पहले आपको करंट ईयर की फिगर्स दे रखी हैं और उसके बाद आपको प्रीवियस ईयर की फिगर्स दे रखी हैं। तो क्वेश्चन आपसे ये कहता है कि कंपैरेटिव स्टेटमेंट ऑफ पीएनएल प्रिपेयर करके दिखाओ, राइट। तो हमको इसमें टोटल वही 6 कॉलम्स बनाने पड़ेंगे। तो जब हम इसमें कॉलम्स बनाएंगे तो आपको इसमें ये ध्यान रखना है कि पहला कॉलम पर्टिकुलर्स, ठीक है, सिंपल। उसके बाद हम सबसे पहले प्रीवियस ईयर का कॉलम बनाते हैं, यानी कि कॉलम ए का नाम क्या होता है? प्रीवियस ईयर। तो आपको हमेशा पिछले साल के फिगर्स को पहले लिखना पड़ेगा। अगले कॉलम का नाम होता है करंट ईयर, जिसको बोलते हैं बी। उसके बाद अगले कॉलम का नाम होता है एब्सोल्यूट चेंज, जिसको बोलते हैं सी, जिसका फॉर्मूला क्या?
B minus A
बी माइनस ए, सेम जैसा बैलेंस शीट में था। और लास्ट कॉलम परसेंटेज चेंज, जिसको बोलते हैं डी, और जिसका फॉर्मूला क्या? Column C upon column A into hundred, right. अब यहां पे बस छोटा सा जो इंपॉर्टेंट पॉइंट है वो ये कि जब आप कंपैरेटिव स्टेटमेंट ऑफ पीएनएल बनाते हो तो आपको उसके लिए पहले पीएनएल तो याद होना चाहिए, क्योंकि आपको तो उसने इंफॉर्मेशन दे रखी है। तो आपको एक्चुअल पीएनएल कंपनी का फॉर्मेट याद होना चाहिए। वो क्या था? सबसे ऊपर आता है आरएफओ, उसके नीचे आती है अदर इनकम, दोनों को जोड़ के आता है टोटल रेवेन्यू। उसके बाद हम लिखते हैं टोटल एक्सपेंसेस। एक्सपेंसेस की लिस्ट बनती है जो आपको ऑर्डर वाइज याद होनी चाहिए। तो याद है वो किसी को?
C M C purchase
सबसे पहला सीएमसी, फिर purchase of stock in trade, change in inventory of raw material, finished goods and work in progress,
J F C
Finance cost, EBE, employees benefit expense, depreciation and amortisation और अदर एक्सपेंस। तो ये आपको याद होना चाहिए। फिर सारे एक्सपेंसेस को जब आप जोड़ के माइनस कर देते हो टोटल रेवेन्यू में से, तो आपका आ जाता है प्रॉफिट बिफोर टैक्स। फिर प्रॉफिट बिफोर टैक्स में से आप लेस करते हो टैक्स, तो फिर आपका फाइनल आंसर क्या आ जाता है? प्रॉफिट आफ्टर टैक्स, ये जिसको बोलते हैं प्रॉफिट फॉर द ईयर। तो जिसके हम सवाल अभी थोड़ी देर बाद देख लेंगे, पर मोटा कॉन्सेप्ट यही होता है। तो कंपैरेटिव स्टेटमेंट्स के कॉन्सेप्ट बिल्कुल क्लियर। अब है इसके बाद कॉमन साइज स्टेटमेंट्स, या जो मैंने कहा था वर्टिकल एनालिसिस। तो कॉमन साइज स्टेटमेंट्स को 100% स्टेटमेंट्स भी कहते हैं। तो इसमें जो पहला हम सीखेंगे देखेंगे वो है कॉमन साइज बैलेंस शीट। तो कॉमन साइज बैलेंस शीट कैसे बनाते हैं? कॉमन साइज बैलेंस शीट का मतलब है एक तरह से कि आपको जो पर्टिकुलर्स दे रखे हैं वो आपको as it is note down करने हैं, नोट नंबर दे रखा है वो आपको as it is note down करना है। अब यहां पर सबसे पहले हमें कॉलम बनाना पड़ता है जिसका नाम होता है एब्सोल्यूट अमाउंट। एब्सोल्यूट अमाउंट का मतलब है कि इसमें हमें एज इट इज वही वैल्यूज लिखनी है जो क्वेश्चन के अंदर हमें गिवन होती हैं। अब एब्सोल्यूट अमाउंट्स में पहले आप प्रीवियस ईयर की फिगर लिखते हो और उसके बाद फिर करंट ईयर की फिगर लिखते हो। तो मान लेते हैं उदाहरण के तौर पर यहाँ पर प्रीवियस ईयर की फिगर्स दे रखी हैं 60, 120, टोटल आ गया 180, फिर 90 और 90 और टोटल आ गया 180। फिर इसी तरह आपको करंट ईयर की फिगर्स दे रखी हैं 200, 300, टोटल आ गया 500, 150, 350, टोटल आ गया 500। अब जो आपको लास्ट कॉलम बड़ा वाला खुद बनाना है उसे याद रखना, उस कॉलम का नाम होता है percentage of balance sheet total. यानी कि हमें प्रीवियस ईयर में भी और करंट ईयर में भी हर फिगर को ये बताना है कि ये फिगर टोटल का कितना परसेंट है। तो प्रीवियस ईयर में अगर आपको परसेंटेज निकालनी हो तो आप कैसे निकालोगे? 60 डिवाइडेड बाय टोटल यानी 180 इंटू 100। तो अगर आप ये करोगे सॉल्व तो आपका आंसर आ जाएगा 33.33%। इसी तरह अगला निकालना हो तो 120 डिवाइडेड बाय 180 इंटू 100, तो आपका आंसर आ जाएगा 66.67%। तो सेम वे आप सारे आइटम्स को टोटल से डिवाइड करके इंटू 100 करोगे तो आपकी परसेंटेजेस के आंसर्स आ जाएंगे। क्लियर हो गया पॉइंट? सेम सेम चीज हमको करंट ईयर में भी अप्लाई करनी है। तो करंट ईयर में जैसे फिगर दे रखी है 200, तो हम 200 डिवाइडेड बाय 500 इंटू 100 करेंगे तो परसेंटेज आ जाएगी 40%। सिमिलरली 300 डिवाइडेड बाय 500 इंटू 100 करेंगे तो परसेंटेज आ जाएगी 60%। तो सारी फिगर्स को हम बैलेंस शीट के टोटल से डिवाइड करके और इंटू 100 करके परसेंटेज निकाल लेते हैं। तो क्लियर हो गया ये वाला भी।
फिर उसके बाद है common size statement of P&L, यानी कि इस बार सेम काम हमें स्टेटमेंट ऑफ पीएनएल में करना रहता है, तो इसका भी मोटा कॉन्सेप्ट सेम है। सिर्फ आपको ये ध्यान रखना है कि इसमें हम परसेंटेज जो कैलकुलेट करते हैं वो किसका कैलकुलेट करते हैं, ऑफ रेवेन्यू फ्रॉम ऑपरेशन। तो यहां पर हमें टोटल का परसेंटेज कैलकुलेट नहीं करना होता, यहां पर हम परसेंटेज कैलकुलेट करते हैं ऑफ आरएफओ। तो इसका एक एग्जांपल लेकर आपको समझा देता हूं। तो मान लेते हैं एक एग्जांपल है और क्वेश्चन ने हमको कुछ आइटम्स दे रखे हैं, क्वेश्चन ने हमको करंट ईयर की फिगर्स, प्रीवियस ईयर की फिगर्स दे रखी हैं फॉर एग्जाम्पल, और क्वेश्चन कह रहा है comparative common size statement of PNL बनाओ। तो common size statement of PNL बनाने के लिए आपका फॉर्मेट तो बन जाएगा एज इट इज जो हमने देखा पर्टिकुलर्स, फिर उसके बाद पहला मेन कॉलम एब्सोल्यूट अमाउंट, जिसके अंदर पहले कौन से फिगर्स लिखने होते हैं आपको प्रीवियस ईयर के, और फिर उसके बाद कौन से फिगर्स लिखने पड़ते हैं आपको करंट ईयर के। लेकिन जो अगला मेन कॉलम बनेगा उसकी हेडिंग ध्यान से पढ़ो, उसकी हेडिंग है परसेंटेज ऑफ आरएफओ। तो अब प्रीवियस ईयर की अगर मुझे परसेंटेजेस कैलकुलेट करनी हो तो बड़े ध्यान से देखना, मैं आरएफओ को येलो रंग से हाईलाइट कर देता हूं। हमारे आरएफओ की फिगर है सेवन लाख फिफ्टी थाउजेंड। तो अब हमें हर फिगर को सेवन लाख फिफ्टी थाउजेंड से डिवाइड करना पड़ेगा और इंटू हंड्रेड करना पड़ेगा। तो सेवन लाख फिफ्टी थाउजेंड से आप डिवाइड करते चलो हर टर्म को, तो पहला सेवन लाख फिफ्टी थाउजेंड का परसेंटेज तो हंड्रेड ही आएगा, उसके बाद seventy five thousand divided by seven lakh fifty thousand into hundred, तो ये टेन परसेंट आएगा। उसके बाद eight lakh twenty five thousand divided by seven lakh fifty thousand, तो ये हंड्रेड एंड टेन परसेंट आएगा, एंड सो ऑन। सारी फिगर्स, मतलब अगर मैं एरो बनाऊं तो six lakh upon seven lakh fifty, ten thousand into seven lakh fifty, seventy five hundred into seven lakh fifty divided by into hundred करेंगे तो सारी परसेंटेज आ जाएगी। तो क्लियर हो गया। सेम हमको करंट ईयर में भी करना होता है। तो हर आइटम को हम सिर्फ किससे डिवाइड करेंगे, आरएफओ से डिवाइड करेंगे। तो टोटल एक्सपेंस भी है तो आरएफओ से डिवाइड, टैक्स की फिगर भी है तो भी आरएफओ से डिवाइड। तो इन नटशेल हमें सारी फिगर्स को किससे डिवाइड करना है, आरएफओ से डिवाइड करना है इनटू हंड्रेड, तो हमारी सारी परसेंटेज आ जाएगी। तो ये हो गया हमारा common size statement of PNL. तो बिल्कुल क्लियर हो गया चारों का कॉन्सेप्ट। तो अब इसके हम क्वेश्चंस करके देख लेते हैं। तो पहला एक क्वेश्चन पकड़ा है मैंने आपके लिए, तो क्वेश्चन मैं पढ़ देता हूँ, फिर सॉल्व आप करना, फिर हम डिस्कस करेंगे। अब ये क्वेश्चन है, from the following information prepare comparative statement of PNL. ठीक है, तो इस क्वेश्चन में आपको कंपैरेटिव स्टेटमेंट पीएनएल का बनाने के लिए कह रहा है। तो कंपैरेटिव वाला कौन सा होता है,
Absolute change
बिल्कुल से, जिसमें हम बनाते हैं कॉलम एब्सोल्यूट चेंज का और फिर एक बनाते हैं हम परसेंटेज चेंज का। तो पहला कॉलम ए बनेगा। ए में आप कौन से फिगर्स लिखते हो?
Previous
प्रीवियस ईयर के। तो यानी 2020 का कॉलम होगा ए, 2021 का कॉलम का होगा नाम बी, फिर एब्सोल्यूट चेंज का फॉर्मूला बी माइनस ए और परसेंटेज चेंज का formula C by A into hundred, right.
C by C by
तो अब ये जो आइटम्स आपको दे रखे हैं वो मैं सिर्फ ओरली डिस्कस कर रहा हूं। सबसे पहला आपको दे रखा है आरएफओ, ये आप सबसे ऊपर लिखते हो। उसके बाद दे रखा है आपको अदर इनकम, ये आप उसी के नीचे लिखते हो। इन दोनों को जोड़ देते हैं तो क्या आ जाता है?
total revenue
टोटल रेवेन्यू। फिर उसके नीचे हम लिखते हैं एक्सपेंसेस। तो एक्सपेंसेस में सबसे पहला कौन सा आ जाता है?
cost of material
कॉस्ट ऑफ मटेरियल कंज्यूम, जो दे रखा है डायरेक्ट। फिर उसके बाद हम लिख लेंगे चेंज इन इन्वेंट्री, जो दे रखा है डायरेक्ट। फिर उसके बाद अदर एक्सपेंसेस जो हैं वो हमें नहीं दे रखे, बड़ा ही बेहतरीन पॉइंट है ये। वो उसने लिखा है percentage of cost of RFO. तो अब बहुत सारे बच्चे क्योंकि टर्म वन में नहीं पढ़ते ध्यान से, तो उन्हें ये फॉर्मूला ही याद नहीं होता कि कॉस्ट ऑफ आरएफओ आखिर होता क्या है। तो कॉस्ट ऑफ आरएफओ को हम शॉर्ट में मतलब वैसे सीओजीएस भी कहते हैं कुछ लोग, नहीं तो कॉस्ट ऑफ आरएफओ क्या होती है वो आपको पता होनी चाहिए। कॉस्ट ऑफ आरएफओ का मतलब होता है कि आपका जो भी कॉस्ट, जो भी आपका कंजम्पशन है रॉ मटेरियल का, प्लस जो भी आपका परचेज है स्टॉक इन ट्रेड का, प्लस जो भी आपकी चेंज इन इन्वेंट्री है, यानी कि एक्सपेंसेस की लिस्ट के टॉप के थ्री। तो इस क्वेश्चन में एक्सपेंसेस की लिस्ट के टॉप के थ्री में से आपको बस टॉप के टू दे रखे हैं। कौन कौन से? कॉस्ट ऑफ मटेरियल कंज्यूम्ड और चेंज इन इन्वेंट्री। तो आप इन दोनों को जोड़ लेना, जैसे मैं एक डेमो करके दिखा देता हूं। तो 10 लाख और 2 लाख कितना हो गया? 12 लाख। तो ये 12 लाख को बोलेंगे कॉस्ट ऑफ आरएफओ। क्लियर हो गया पॉइंट? तो कॉस्ट ऑफ आरएफओ आपकी 12 लाख हो गई, तो अदर एक्सपेंस कह रहा है 20% है, तो 12 लाख का 20% कितना हो गया? 2,40,000। तो ये फिगर आपको ऐसे कैलकुलेट करनी पड़ेगी। तो क्लियर हो गया पॉइंट? तो एक बार अपने मुंह से बोलो, कॉस्ट ऑफ आरएफओ का मतलब क्या होता है?
cost of purchase consumed
Cost of material consumed, purchase of stock in trade या चेंज इन इन्वेंट्री, इन तीनों को जोड़ के आप कॉस्ट ऑफ आरएफओ निकाल लोगे। और उसके बाद लास्ट दे रखा है टैक्स रेट 40%। तो टैक्स रेट जो होता है वो तो कब लगाते हैं हम? जब हमारा प्रॉफिट बिफोर टैक्स आता है, उसमें से हम माइनस करते हैं टैक्स और फिर लास्ट में फाइनल आता है आंसर प्रॉफिट आफ्टर टैक्स। ठीक है, चलो तो अब आप पूरा फॉर्मेट बनाओगे अपने आप, फिर हम डिस्कस करेंगे आपसे थोड़ी देर के बाद।
तो कर लेते हैं बच्चों डिस्कस, आपने निकाल लिया आंसर। देखो कैसे बनाना है सॉल्यूशन, कंपैरेटिव स्टेटमेंट वो आपका हेडिंग में आ गया। अब देखो सबसे पहले इनका 31 मार्च 2020 प्रीवियस ईयर का फिगर का कॉलम हो गया ए, उसके बाद 31 मार्च 2021 करंट ईयर के कॉलम का नाम हो गया बी, उसके बाद सी कॉलम में आ गया एब्सोल्यूट चेंज यानी बी माइनस ए, और लास्ट कॉलम में आ गया परसेंटेज चेंज यानी C upon A into hundred. तो पहले ये तो हो गया हमारा कॉन्सेप्चुअल फॉर्मूला। अब पर्टिकुलर्स पे आप फोकस करना, रेवेन्यू फ्रॉम ऑपरेशन आ गया सबसे पहले, फिर उसके बाद अदर इनकम आ गया, दोनों को जोड़कर आ गया टोटल रेवेन्यू, राइट। फिर एक्सपेंसेस हेडिंग आ गई, उस हेडिंग में ए आ गया सीएमसी, बी आ गया चेंज इन इन्वेंट्री और सी आ गया अदर एक्सपेंस। देखो अदर एक्सपेंस हमने कैसे निकाला था, कॉस्ट ऑफ आरएफओ का कितने परसेंट बोला था, 20। तो जैसे प्रीवियस ईयर में देखो 8 लाख और 1 लाख, इन दोनों को जोड़ोगे तो कितना आ गया 9 लाख, 9 लाख, 9 लाख का 20% करोगे तो 180। इसी तरह करंट ईयर में भी मैंने निकलवाया था 10 लाख और 2 लाख, इन दोनों को जोड़ोगे तो कॉस्ट ऑफ आरएफओ हो गई 12 लाख, तो 12 लाख का 20% कितना आ गया 240। तो तीनों एक्सपेंसेस को लिखकर आप जोड़ लोगे तो वो बन गया टोटल एक्सपेंस। यहाँ तक स्टेप्स क्लियर। फिर total revenue minus total expense करते हैं तो हमारा आंसर या क्या आता है आंसर, प्रॉफिट बिफोर टैक्स। तो प्रीवियस ईयर का प्रॉफिट बिफोर टैक्स आ रहा है 17,20,000, करंट ईयर का आ रहा है 21,60,000। ये फिगर ठीक हो गई। फिर लेस लिखना है आपको, लेस टैक्स एट 40%, इसका मतलब सरकार इस प्रॉफिट में 40% का टैक्स ले लेगी, तो 40% आप कैलकुलेट कर लोगे तो वो आ जाएगा 688 प्रीवियस ईयर में और six, uh, eight sixty four current year में, तो वो माइनस करोगे तो फाइनल आंसर आपका आएगा प्रॉफिट आफ्टर टैक्स। तो ये फिगर्स आ जाएंगी। बाकी सी कॉलम और डी कॉलम तो सिर्फ मैथमेटिकल्स हैं। सी कॉलम में बी माइनस ए करना है और डी कॉलम में C upon A into hundred करना है। तो फाइनली जो लास्ट कॉलम होता है एग्जामिनर वो चेक करता है आपके एग्जाम में और उस हिसाब से आपको 4 नंबर दे देता है। तो अगर हमारी सारी परसेंटेज ठीक है तो इसका मतलब एब्सोल्यूट चेंज ठीक ही होगा और सारी फिगर ठीक ही होंगी, राइट। तो क्लियर हो गया वाला। चलो अगला एक और प्रश्न है बढ़िया बेहतरीन एग्जाम के लिए, prepare common size statement of PNL. तो इस बार आपको कॉमन साइज स्टेटमेंट बनाना है पीएनएल का। तो कॉमन साइज याद आ गया कौन सा वाला था, पहला कॉलम मेन उसको क्या बोलते हैं, Absolute amounts, उसके अंदर पहले प्रीवियस ईयर का कॉलम फिर करंट ईयर का कॉलम, और दूसरे मेन कॉलम को क्या बोलते थे, परसेंटेज ऑफ आरएफओ।
Absolute amount.
तो इसमें हम परसेंटेज ऑफ आरएफओ के हिसाब से निकालेंगे, राइट। तो इसमें आपको देखो पर्टिकुलर्स में आरएफओ दे रखा है, एक बार डिस्कस कर लेता हूँ, अदर इनकम दे रखा है। तो सबसे पहले आप इन दोनों को लिखोगे, दोनों को जोड़ के बन जाएगा टोटल रेवेन्यू। फिर आपको एक्सपेंसेस में दे रखा है सीएमसी, ईबीई और अदर एक्सपेंसेस, तो ये तीनों आपके एक्सपेंसेस में आ जाएंगे। तीनों को जोड़ लोगे तो बन गया टोटल एक्सपेंस। अब नीचे एडिशनल इंफॉर्मेशन जो है वो एक बड़ी मज़ेदार पॉइंट है, इसमें कह रहा है other expenses include provision for tax of 80,000 for the year ended 31 March 2020 and 1 lakh for 31 March 2021। इसका मतलब अदर एक्सपेंसेस में हमने प्रोविजन फॉर टैक्स को भी घुसा रखा है, इंक्लूड कर रखा है। तो अब अदर एक्सपेंस के अंदर प्रोविजन फॉर टैक्स तो नहीं होना चाहिए, क्योंकि टैक्स तो हम अलग से लास्ट में शो करते हैं लेस करके। तो अब 2021 के अंदर अदर एक्सपेंस आपको वन लाख एट्टी के दे रखे हैं, जिसमें से 1 लाख तो प्रोविजन फॉर टैक्स के नाम के हैं। तो अब आप अदर एक्सपेंस को वन लाख एट्टी नहीं लोगे, कितना लोगे? सिर्फ 80। तो समझ आ गया। इसी तरह प्रीवियस ईयर में अदर एक्सपेंस आपको वन लाख फोर्टी दे रखे हैं, लेकिन उसमें से 80,000 तो आपने प्रोविजन फॉर टैक्स के घुसा रखे हैं। तो अब आप प्रीवियस ईयर में अदर एक्सपेंस कितना लोगे? सिर्फ 60। तो टैक्स जो होता है उसको हम अलग से लास्ट में लेस करके शो करते हैं। तो अगर वो अदर एक्सपेंसेस के अंदर है तो आप वहां पर इसको इंक्लूड नहीं करोगे, हटा दोगे, ठीक है। तो अब आप बना के देखो common size statement of PNL पूरा का पूरा, फिर चेक करेंगे उसकी परसेंटेज ऑफ आरएफओ। तो आपने जो सॉल्व करा वो ऐसे ही करा होगा। सबसे पहले मेन हेडिंग आ गई एब्सोल्यूट अमाउंट, ठीक है ना, वो देख लो आप। और दूसरी हेडिंग आ गई परसेंटेज ऑफ आरएफओ, राइट। तो पहले उसके अंदर हम लिखते हैं प्रीवियस ईयर की फिगर्स और फिर उसके अंदर हम लिखते हैं करंट ईयर की फिगर्स। तो पहले हम फिगर्स की बात कर लेते हैं। तो आपने सबसे पहले लिखा आरएफओ, फिर उसके बाद लिखा अदर इनकम, दोनों को जोड़कर आ गया क्या, टोटल रेवेन्यू, ठीक है, सेम फॉर्मेट। फिर एक्सपेंसेस की लिस्ट में सबसे पहला लिख लिया सीएमसी, ईबीई और अदर एक्सपेंस में देख लो एक बार, नोटिस करो उसने वही फिगर्स लिख रखी है जो हमने डिस्कस करा था, प्रीवियस ईयर में 60 और करंट ईयर में 80, राइट। फिर टोटल एक्सपेंसेस आपके आ गए 540 और 8 लाख। फिर total revenue minus total expense करोगे तो आपका क्या आ जाएगा, प्रॉफिट बिफोर टैक्स। लेस करेंगे टैक्स। अब टैक्स में देखो क्या फिगर्स लिख रखी हैं जो उसने हमें प्रोविजन फॉर टैक्स वाली दे रखी थी, प्रीवियस ईयर में 80 और करंट ईयर में 1 लाख। तो इस बार उसने टैक्स हमको दे रखा था।
तो टैक्स को माइनस करके आपका लास्ट फाइनल आंसर आ जाएगा प्रॉफिट आफ्टर टैक्स। तो क्लियर हो गया। तो ये तो होगी एब्सोल्यूट अमाउंट। अब हमको निकालना है परसेंटेज ऑफ आरएफओ। तो जैसे प्रीवियस ईयर में अगर मैं बात करूं कि कैसे निकला होगा, तो आरएफओ है 8 लाख, तो उसकी परसेंटेज तो 100% ही आ गई। अब उसके बाद हर आइटम को हम 8 लाख से डिवाइड करेंगे, तो 20,000 डिवाइडेड बाय 8 लाख इंटू 100, तो ये आ जाएगा 2.5। फिर 8,20,000 divided by 8 lakh into 100, 4 lakh divided by 8 lakh into 100, ये आ जाएगा 50%। फिर 80,000 डिवाइडेड बाय 8 लाख इंटू 100, ये आ जाएगा 10%। 60,000 डिवाइडेड बाय 8 लाख इंटू 100, ये आ जाएगा 7.5%। फिर 5,40,000 डिवाइडेड बाय 8 लाख इंटू 100, ये आ जाएगा 67.5%। उसके बाद 2,80,000 डिवाइडेड बाय 8 लाख इंटू 100, ये आ जाएगा 35%। And similarly 80,000 divided by 8 lakh and 2 lakh divided by 8 lakh. तो मतलब सारी फिगर्स आपकी परसेंटेज ऑफ आरएफओ की टर्म्स में निकल जाएंगी। तो प्रोसेस समझ आ गया। एंड सेम करंट ईयर में भी ऐसे ही निकाल लेंगे, तो सारी फिगर्स को आरएफओ की फिगर से डिवाइड कर देंगे। क्लियर। अब आते हैं सबसे स्पेशल तरह के सवाल। इसमें आपसे स्टेटमेंट बनाने को नहीं कहेगा, या कहेगा भी तो वो पहले से बनी बनाई होगी, पर इसमें दुविधा ये होंगी कि आपको कुछ मिसिंग चीज़ें देगा। जैसे यहाँ पर ये मिसिंग है, यहाँ पर ये मिसिंग है, ये मिसिंग है। आप देख रहे हो कुछ कुछ जगह पर क्वेश्चन मार्क्स हैं। तो जैसे ये क्वेश्चन है एक कंपैरेटिव स्टेटमेंट ऑफ पीएनएल का, तो आपको एक कंपैरेटिव स्टेटमेंट आपको पहले से बना बनाया दे रखा है, लेकिन उसके अंदर कुछ चीज़ें क्या हैं, मिसिंग हैं। समझ आ गया ना। तो जैसे हम एक निकाल के देखते हैं, जैसे मान लेते हैं ये पहला वाला। अब अगर मुझे ये निकालना हो तो अब हमें कॉलम्स के नाम तो पता है, प्रीवियस ईयर को बोलते हैं ए, करंट ईयर को बोलते हैं बी। एब्सोल्यूट चेंज का फॉर्मूला क्या होता है, बी माइनस ए।
बी माइनस ए
तो इसको आप निकाल सकते हो क्योंकि आपको इसका फॉर्मूला पता है बी माइनस ए, इसे हम सी बोलते हैं। तो एक क्वेश्चन मार्क वाली फिगर आपकी कितनी आ जाएगी,
तीन लाख अस्सी।
3,80,000, राइट। तो सिंपल हो गया पॉइंट। अब इसी तरह मान लो अगला वाला क्वेश्चन मार्क है, जो हमें अगला क्वेश्चन मार्क निकालना है। अब अगला क्वेश्चन मार्क में हमारे पास ए है 2,50,000, लेकिन बी गायब है, बी हमें निकालना है, पर हमारे पास सी की वैल्यू 2 लाख दे रखी है। तो अब आपकी बी की वैल्यू क्या आ जाएगी,
वन लाख
4,50,000। तो समझ आ गया, क्लियर हो गया पॉइंट। तो इसका मतलब कई बार हमसे मिसिंग फिगर निकलवा सकते हैं। ऐसे ही अगले में हम सी की फिगर निकाल लेंगे, इसी तरह नीचे भी हम सी की फिगर्स निकाल लेंगे। तो कई बार वो हमें मिसिंग फिगर्स भी निकालने को दे सकता है, तो अपने को फॉर्मूला पता होना चाहिए, ठीक है।
चलो, तो एक और इसी तरह का है, ये बेसिकली हमें कॉमन साइज पीएनएल दे रखा है। वैसे तो आपको शक्ल से पहचान लेना चाहिए, ठीक है ना। कॉमन साइज पीएनएल दे रखा है। पहला मेन कॉलम है एब्सोल्यूट चेंज, दूसरा मेन कॉलम है परसेंटेज ऑफ आरएफओ, फिर वही पहले प्रीवियस ईयर की फिगर्स दे रखी हैं, फिर करंट ईयर की फिगर्स दे रखी हैं। तो पूरा देने के बाद आपको कुछ कुछ क्वेश्चन मार्क्स इसमें गिवन है। जैसे यहाँ पर देख रहे हो ना, 2018 में आपको आरएफओ का परसेंटेज के नीचे क्वेश्चन मार्क गिवन है। इसी तरह एक्सपेंसेस में आपको यहाँ क्वेश्चन मार्क गिवन है। तो आपको अलग-अलग क्वेश्चन मार्क्स गिवन है। तो आपको बेसिकली क्या फाइंड करने हैं, मिसिंग फिगर्स फाइंड करने हैं। तो करोगे ट्राई एक बार, फाइव टू टेन मिनट्स का आपको टाइम देते हैं। तो कई बार ऐसा रिवर्स क्वेश्चन भी आ जाता है कि आपको मिसिंग फिगर्स पूछ लेगा फाइंड करने को। तो आप अपने फॉर्मूले पर स्टिक रहना जो आपको सिखाया। तो एक बार आप फॉर्मूला लगाकर कोशिश करो, फिर मैं डिस्कस कर लूँगा, कोई भी दिक्कत होती है तो। चलो, तो सही है इसका मतलब। तो आपने आठ जो मिसिंग फिगर्स निकाले होंगे, तो एक तो ये था, तो ये हंड्रेड परसेंट निकल गया होगा, ये तो सीधा हो गया, आर एफ ओ है तो हंड्रेड परसेंट। फिर ये पाँच परसेंट आ रहा होगा अगला, क्योंकि one lakh divided by twenty lakh into सौ। उसके बाद सी एम सी की ये फिगर सिक्स लाख आ रही थी आपकी, वो हम कैसे निकाल सकते हैं, क्योंकि इसकी परसेंटेज दे रखी थी तीस और आर एफ ओ हमें गिवन है बीस लाख, तो ऑब्वियसली बीस लाख का थर्टी परसेंट कैलकुलेट करेंगे हम तो ये सिक्स लाख आ जाएगा। सेम वे आपने ई बी ई निकाला होगा तीन लाख, क्योंकि इसकी परसेंटेज दे रखी थी पंद्रह परसेंट, तो बीस लाख का पंद्रह परसेंट निकालोगे तो ये आ जाएगा तीन लाख। और सेम वे आपने निकाला होगा टू लाख, क्योंकि इसकी परसेंटेज दे रखी थी टेन परसेंट, तो आर एफ ओ का टेन परसेंट निकालोगे तो ये आ जाएगा टू लाख। तो सिंपल। फिर आपका ये आ रहा होगा five percent, one lakh divided by R F O into hundred. फिर उसके बाद ये फिगर आपकी आ रही होगी sixty percent, twelve lakh divided by twenty lakh into hundred. और लास्ट ये फिगर आपकी आ रही होगी टेन परसेंट, ढाई लाख डिवाइडेड बाय पच्चीस लाख इंटू हंड्रेड।
तो इसका तो शॉर्टकट हो गया।
हाँ, जोड़ भी सकते हो, वैसे भी कर सकते हो, तो
Twelve forty three minus ten thirty three.
बिल्कुल सही, वैसे भी कर सकते हो। फोर्टी थ्री माइनस थर्टी थ्री तो टेन आ गया। बस क्रॉस चेक करने के लिए मैंने ये ज़रूर फॉलो करा कि कहीं ऐसा तो नहीं कि मैं गलत हूँ, तो ऐसा भी करके हम पता लगा लेंगे। तो मतलब इन टोटलिटी अब चारों तरह के स्टेटमेंट्स में से कुछ भी आ जाए तो हम बना लेंगे, और उसमें कुछ भी वो मिसिंग फिगर भी दे देगा तो भी हम सॉल्व कर लेंगे। क्लियर अच्छे से? बिल्कुल परफेक्ट।